प्यारे बच्चों, अभी हमने अध्ययन किया पाठ यक्ष-युधिष्ठिर संवाद का। आइए पाठ्य पुस्तक में जो शब्दार्थ दिए हुए हैं उन शब्दार्थों को देखते हैं। वे शब्दार्थ हैं केन स्वित, अर्थ है कि इसके द्वारा, विन्दते, इसका अर्थ है प्राप्त करता है, श्रुतेन, श्रुत कहते हैं वेद को, तो श्रुतेन तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, इसका तात्पर्य होता है वेद से। श्रोत्रिय अर्थात श्रोत्रिय मतलब वेदों का अध्ययन करने वाले या वेदों का विद्वान। धृत्या, धृति मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, इसका तात्पर्य होता है धैर्य से। गुरुतरम, इसका तात्पर्य होता है बढ़कर। उच्चतरम बड़ा या बढ़कर। उच्चतरम ऊंचा। खात, ख कहते हैं आकाश को, और खात यहाँ पंचमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, इसलिए इसका तात्पर्य हुआ आकाश से। बहुतरम, इसका तात्पर्य होता है बहुतायत। दाक्ष्यम, इसका तात्पर्य होता है कुशलता या चतुराई। श्रेयः, श्रेय का अर्थ होता है कल्याण। प्रोक्तम, प्रधन उक्तम इति प्रोक्तम, गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ यहाँ, इसका तात्पर्य होता है कहा गया। दमः, इसका मतलब होता है दमन। ह्री, ह्री का अर्थ होता है लज्जा। द्वंद्व सहिष्णुत्वम, इसका तात्पर्य होता है विभिन्न भावों का जो द्वंद्व होता है उन सभी में समभाव रहना, अर्थात सुख दुख, लाभ हानि, अच्छा बुरा, सही गलत आदि में समभाव, इसको कहा जाता है द्वंद्व सहिष्णुत्वम। अकार्य निवर्तनम, इसका तात्पर्य होता है न करने योग्य कार्य को त्याग देना। प्यारे बच्चों, पाठ में ये शब्दार्थ दिए हुए हैं, आप देख भी सकते हैं और उनका अर्थ यहाँ से समझ सकते हैं। आइए अब पाठ के आधार पर जो अभ्यास प्रश्न दिए हुए हैं उन अभ्यास प्रश्नों को हल करने का प्रयास करते हैं। एक चीज ध्यान रखिएगा, यहाँ अभ्यास में जो प्रश्न दिए गए हैं ये केवल एक नमूना मात्र हैं। विभिन्न परीक्षाओं में आवश्यक नहीं कि इन अभ्यास, अभी जो अभ्यास हम जिसका अध्ययन करने जा रहे हैं वहाँ जो प्रश्न दिए हुए हैं वे ही प्रश्न पूछे जाएं। हो सकता है पाठ के आधार पर प्रश्न बनाकर आपको पूछ दिया जाए या उनको हल करने के लिए कहा, कहा जा सकता है, तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना है। तो आइए अभी हम जो अभ्यास के प्रश्न हैं उन प्रश्नों को हल करने का प्रयास करते हैं। आप देख पा रहे हैं अभ्यास, तो इसमें अलग-अलग खंड हैं। तो पहला, इसमें निर्देश जो होते हैं वे भी संस्कृत में होते हैं। विभिन्न परीक्षाओं में जो आजकल प्रश्न पूछे जा रहे हैं उनके निर्देश भी संस्कृत में होते हैं। तो भली भांति आपको उन निर्देशों को समझना है और समझ करके उनका उत्तर देना है। तो पहला निर्देश है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। अधोलिखितानां मतलब नीचे लिखे हुए, प्रश्नानां प्रश्नों के, उत्तराणि उत्तर, संस्कृत भाषया संस्कृत भाषा में लिखत लिखो, अर्थात नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर संस्कृत भाषा में लिखो, ऐसा ही निर्देश निर्देश दिया गया है। लेकिन आपको केवल यहाँ जो प्रश्न दिए जा रहे हैं उनका उत्तर संस्कृत में ही तैयार करना है, ऐसा नहीं है, क्योंकि यदि परीक्षा में निर्देश बदल दिया गया कि अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि हिंदी भाषया लिखत, तब कैसे करेंगे? तो इसलिए जो प्रश्न दिए गए हैं उनके उत्तर आपको संस्कृत में भी तैयार करना है और हिंदी में भी तैयार करना है। आइए देखते हैं प्रश्न कौन-कौन से हैं। पहला प्रश्न है, केन श्रोत्रियो भवति। इसका अर्थ होता है किससे वेदों का विद्वान होता है। उत्तर है, आप जानते हैं पाठ आपने पढ़ा है, क्या है उत्तर? हाँ, श्रुतेन। तो श्रुतेन श्रोत्रियो भवति, अर्थात वेद से वेदों का विद्वान होता है, या कहें कि वेद के अध्ययन से व्यक्ति वेदों का विद्वान होता है, ऐसा आप लिख सकते हैं हिंदी में। तो ये पहला प्रश्न हुआ। आगे बढ़ते हैं। खादप्युच्चतरः कह, अर्थात हिंदी क्या होगा इसका? आकाश से ऊंचा कौन है, या आकाश से ऊंचा किसे कहा गया है, किसे माना गया है? किसे माना गया है? हमने पाठ में अभी अध्ययन किया, किसको कहा गया है? पिता, बिल्कुल सही। तो उत्तर लिखेंगे। देखिए, जैसा प्रश्न दिया गया है उसी भाषा में उत्तर देने का प्रयास करें। प्रश्नों की भाषा का उपयोग करते हुए हम उत्तर दें, ज्यादा अच्छा होता है। लिखा है खादप्युच्चतरः कह, तो कह के स्थान पर हमको पिता लिखना है, फिर हमारा उत्तर हो जाएगा। लिख दीजिए खादप्युच्चतरः पिता, अर्थात आकाश से ऊंचा पिता है या पिता को माना गया है, ऐसा हिंदी में आप लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है लाभानाम उत्तमम किम। हिंदी क्या होगा? लाभों में उत्तम क्या है, अर्थात विभिन्न लाभों में उत्तम किसे कहा गया है। तो उत्तर क्या है? पाठ में हमने पढ़ा, उत्तर है श्रेयः। तो लाभानाम उत्तमम श्रेयः, अर्थात विभिन्न लाभों में जिस लाभ से कल्याण हो या परोपकार हो, वह लाभ अन्य लाभों की तुलना में उत्तम है। ऐसा आप हिंदी में उत्तर लिखिए। अगला प्रश्न है, केन न प्रकाशते, किससे प्रकाशित नहीं होता है? ये प्रश्न का हिंदी भाव हुआ। उत्तर क्या है? तमसा, अंधकार से, या अंधकारेण या तमसा। हम पाठ के आधार पर यहाँ पर जो प्रश्न दिए गए पाठ के आधार पर है, इसलिए उत्तर भी कैसा होगा? पाठ के आधार पर हम उत्तर दें। तो श्लोक में जो प्रयुक्त हुआ है उसके आधार पर उत्तर देते हैं। तो केन, यह जो प्रश्नवाचक शब्द है, इसके स्थान पर जो उत्तरवाचक शब्द है उसको रख दीजिए और बाकी जो अंश हैं वाक्य के, उन अंशों को यथावत रहने दीजिए, आपका उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ हम देखते हैं केन जो है प्रश्नवाचक शब्द है, इसके स्थान पर उत्तरवाचक शब्द तमसा को स्थापित कर देते हैं तो उत्तर हो जाएगा। जैसे तमसा न प्रकाशते, अर्थात अंधकार से प्रकाशित नहीं होता है, या कहें कि अंधकार में कोई चीज दिखाई नहीं देता है। तो इस तरह से विभिन्न प्रश्न पाठ से भी पूछे जा सकते हैं, उन प्रश्नों के उत्तर भी आप दे सकते हैं, क्योंकि हमने पाठ का भली भांति अध्ययन किया है। आइए अब अगला अभ्यास देखते हैं। निर्देश क्या है? अगला अभ्यास का निर्देश है रिक्त स्थानानि पूरयत, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति के लिए दो तरह के विकल्प होते हैं। एक, वाक्य दे दिया जाता है, उसमें रिक्त स्थान होता है। दूसरा, रिक्त स्थान तो दिया जाता है और साथ-साथ विकल्प भी दे दिया जाता है कि कुछ शब्द दिए जाते हैं, शब्दों का समूह दे दिया जाता है, उन शब्दों में से चयन करके हमको उनका उत्तर लिखना है। जब इस तरह के विकल्प न हो तब आप स्वतंत्र होते हैं। वहाँ जो उचित वाक्य, जो, जो उचित शब्द हैं, उन उचित शब्दों से आप रिक्त स्थान की पूर्ति कर सकते हैं। लेकिन चूंकि संपा लेकिन चूंकि प्रश्न संबंधित पाठ से है, इसलिए उत्तर भी आपका संबंधित पाठ के आधार पर होना चाहिए। आइए यहाँ क्या दिया है देखते हैं। यहाँ लिखते हैं रिक्त स्थानानि पूरयत, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसके बाद कुछ शब्द दिए हुए हैं। क्या क्या शब्द दिए हुए हैं? माता, धन्यानाम, सुखानाम, दमनम, लोभात, ये विभिन्न शब्द दिए हुए हैं और इसी तरह से विभिन्न रिक्त स्थान वाले वाक्य दिए हुए हैं। अर्थात यहाँ ये जो शब्द दिए हुए हैं माता, धन्यानाम, सुखानाम, दमनम, लोभात, इन शब्दों से हमें रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। पहला वाक्य देखते हैं। रिक्त स्थान न्यतज, रिक्त स्थान त्यजति मित्राणि, त्यजति मतलब त्याग देता है, मित्राणि मतलब मित्रों को। अब यहाँ जो शब्द दिए हुए हैं उन शब्दों के आधार पर सही शब्द क्या है इसका चयन कीजिए और रिक्त स्थान पे लिख दीजिए। हो गया उत्तर आपका। तो त्यजति मित्राणि, मित्रों को त्याग देता है कौन सी स्थिति में? यहाँ जो दिया है उसमें से देखिए, माता आएगा क्या, धन्या नाम आएगा क्या, सुखा नाम आएगा क्या, दमनम आएगा क्या, लोभात आएगा क्या? हाँ बिल्कुल सही। तो लोभात यहाँ पर प्रयुक्त होगा तो लिख दीजिए। ध्यान दीजिएगा, जब हम रिक्त स्थानों की पूर्ति करते हैं तो केवल रिक्त स्थान में जो शब्द आएगा केवल उसको नहीं लिखना है, वहाँ हमको रिक्त स्थान की पूर्ति भी करना है और पूरा वाक्य लिखना है। जैसे लोभात त्यजति मित्राणि, ऐसा कर दीजिए। और हम लोभात से रिक्त स्थान की पूर्ति किए हैं, इसलिए लोभात शब्द में क्या करेंगे हम, उसको हम रेखांकित कर दीजिए। तो इस तरह से देखिए ये आपका उत्तर हो गया। तो लोभात त्यजति मित्राणि। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला रिक्त स्थान है, रिक्त स्थान गुरुतरा भूमेः, अर्थात भूमि भारी है। किससे भारी बताई गई है? माता से। तो माता शब्द यहाँ दिया है क्या? हाँ दिया है। तो माता शब्द से रिक्त स्थान की पूर्ति कर दीजिए। माता गुरुतरा भूमेः, माता भूमि से भारी है, यह हिंदी अर्थ हो गया। तो माता शब्द को रेखांकित कर दीजिए, हो गया उत्तर आपका। अगला प्रश्न, रिक्त स्थान उत्तमम दाक्ष्यम, खाली स्थान रिक्त स्थान उत्तम कहा गया है, क्या कहा गया है? धन्य नाम उत्तमम दाक्ष्यम, अर्थात जो धन्य है उनमें दक्षता या कुशलता को उत्तम कहा गया है। तो धन्य नाम शब्द दिया हुआ है तो उसको लिख दीजिए और धन्य नाम के नीचे रेखांकित कर दीजिए। तो धन्य नाम उत्तमम दाक्ष्यम, ये उत्तर हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है रिक्त स्थान तुष्टिरुत्तमा। तुष्टि मतलब संतोष, उत्तमा मतलब उत्तम। कौन सा, यहाँ जो विकल्प दिए हुए हैं माता, धन्य नाम, इस एक चीज का ध्यान रखिएगा, जब इस तरह के विभिन्न शब्द दिए हैं उनमें से एक शब्द एक स्थान पर आएगा, तो जिन शब्दों का प्रयोग रिक्त स्थान में हम कर, हमने कर लिया है उन शब्दों की पुनरावृत्ति अब नहीं करेंगे। तो जिन शब्दों का जैसे हमने लोभात का प्रयोग कर लिया है, माता का कर लिया, धन्या नाम का, तो इन शब्दों को अब छोड़ दीजिए, इन पर विचार मत कीजिए। अब जो बचे हुए शब्द हैं उन शब्दों को देखिए, उसके आधार पर आप रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिएंगे, करेंगे। तो सूखा नाम और दम नाम, ये दो शब्द बचे हुए हैं।
तो रिक्त स्थान तुष्टिरुत्तमा क्या आएगा? सुखानाम तुष्टिरुत्तमा, अर्थात सुख, सुखों का, सुखों में उत्तम क्या है? संतोष है। ये हमने पाठ में पढ़ा है। तो यहाँ पर उत्तर क्या हो जाएगा? सुखानाम रेखांकित कर दीजिए इसको, तुष्टिरुत्तमा ये भी लिख दीजिए, हो गया उत्तर आपका। अब अगला रिक्त स्थान देखते हैं। अभी तक हम जितने रिक्त स्थान देख रहे थे उसमें हम देखें कि प्रथम पद है, इसको ही रिक्त स्थान दिया गया था, लेकिन सभी जगह ऐसा हो आवश्यक नहीं है। हो सकता है कहीं पर अंत में आपको रिक्त स्थान दिखाई दे या मध्य में दिखाई दे या प्रारंभ में भी हो सकता है। आवश्यक नहीं कि किसी एक स्थान पर ही हमें रिक्त स्थान देखने को मिले। तो यहाँ हम अंतिम जो रिक्त स्थान का प्रश्न आया है इसमें देखते हैं मनसा रिक्त स्थान दमः। तो यहाँ रिक्त स्थान है वो कहाँ है? ये मध्य में दिया हुआ है। तो मनसा, मन से दमः, दमन, किसका दमन? तो दमनम दमः, अर्थात मन का दमन करना चाहिए, ये कहा जा रहा है। तो यहाँ पर उत्तर क्या होगा? दमनम। तो मनसा दमनम रेखांकित कर दीजिए और दमः हो गया। तो इस तरह से हम रिक्त स्थान से संबंधित अभ्यास को हमने हल किया, इसको समझा। इसी तरह से पाठ के आधार पर विभिन्न प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं, इसके लिए आपको तैयार रहना है। आइए हम अगले अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला अभ्यास है संस्कृत भाषया अनुवादम कुरुत, अर्थात यहाँ जो वाक्य दिए हुए हैं उनको हमें संस्कृत भाषा में लिखना है। ध्यान दीजिएगा, परीक्षा में विभिन्न तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। कभी वाक्य संस्कृत में लिखे हों उनका हिंदी अर्थ पूछा जा सकता है, कभी हिंदी वाक्य लिखा हो उसको संस्कृत रूपांतरित करने के लिए कहा जा सकता है। तो एक भाषा में लिखी बात को दूसरी भाषा में रूपांतरित करना ये अनुवाद कहलाता है। तो ऐसा संस्कृत से हिंदी या हिंदी से संस्कृत करने के लिए कहा जा सकता है। तो यहाँ जो प्रश्न दिया गया है वह कहता है संस्कृत भाषा अनुवादम कुरुत, अर्थात यहाँ जो वाक्य दिए गए हैं वो संस्कृत का नहीं है, वो हिंदी का है। उन वाक्यों को हमें संस्कृत में अनुवाद करना है, अर्थात संस्कृत रूप में रूपांतरित करना है। पहला वाक्य है वेद के अध्ययन से जीवन का ज्ञान होता है। ध्यान दीजिएगा, जब हम अनुवाद करते हैं तो आवश्यक नहीं कि एक ही रीति से करें। आप चाहें तो वहाँ संधियुक्त पदों का या पर्याय पदों का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो एक ही अर्थ देने वाले विभिन्न पदों का प्रयोग करते हुए हम अनुवाद कर सकते हैं। पहला वाक्य है, जैसे लिखा, वेद के अध्ययन से जीवन का ज्ञान होता है। वेदाध्ययनेन, वेद धन अध्ययनेन, दोनों को जोड़ दिया हम, तो वेदाध्ययनेन जीवनस्य ज्ञानम भवति, ऐसा कह सकते हैं, या जीवनस्य ज्ञानम कह रहे हैं, इसको सामासिक पद बना दीजिए, जीवन ज्ञानम भवति, वेदाध्ययनेन जीवन ज्ञानम भवति, ऐसा भी आप कर सकते हैं, या वेदस्य अध्ययनेन जीवनम, जीवनस्य ज्ञानम भवति, ऐसा भी कर सकते हैं। तो जो आपको सरल लगता है वैसा कर सकते, कोई आवश्यक नहीं कि एक ही रीति का पालन किया जाए। तो वेदाध्ययनेन जीवन ज्ञानम भवति, ये हो गया संस्कृत रूपांतरण। इसी तरह से अगला वाक्य है, माता भूमि भूमि से बढ़कर है। तो इसका उत्तर क्या होगा? संस्कृत में रूपांतरित करना है तो माता गुरुतरा भूमि है, ये आप पाठ की भाषा में उत्तर दे सकते हैं, या माता का जो पर्याय पद है उनको भी आप रख सकते हैं, जैसे जननी गुरुतरा भूमि है, ऐसा भी आप कर सकते हैं। वायु से शीघ्रतर मन होता है, इस वाक्य को संस्कृत में अनुवाद करना है, क्या होगा? तो वायु से, तो वायु को क्या कहा जाता है देखें, जैसे पाठ में प्रयुक्त हुआ है वात और वायु दोनों शब्द का प्रयोग हुआ है। इसके अलावा इसके पर्याय पद जो हैं उनका भी आप प्रयोग कर सकते हैं। वातात शीघ्रतरः मनः, ऐसा कर सकते हैं, या वायोः शीघ्रतरः मनः, ऐसा कर सकते हैं, या पवनात् शीघ्रतरः मनः, ऐसा भी आप लिख सकते हैं। आवश्यक नहीं कि जो शब्द यहाँ प्रयुक्त है उन्हीं शब्दों का हम प्रयोग करें, उनके पर्याय पदों को भी, उनके समानार्थक पदों को भी हम प्रयुक्त करके अपनी बात कह सकते हैं, उत्तर दे सकते हैं। लोभ से मित्र को त्याग देता है, लोभात मित्रम त्यजति। लोभ से मतलब लोभात मित्र को मित्रम त्याग देता है, त्यजति, तो लोभात मित्रम त्यजति, ऐसा कह दीजिए, हो गया। अगला वाक्य है, अज्ञान से संसार आवृत है, अज्ञानेन संसारः आवृत्तः। संसार के स्थान पर संसार का पर्याय भी आप रख सकते हैं, अज्ञानेन लोकः आवृत्तः, ऐसा भी कह सकते हैं आप। तो इस तरह से जो वाक्य अनुवाद के लिए कहा जाए, चाहे हिंदी से संस्कृत हो या संस्कृत से हिंदी हो, इनमें हम विभिन्न क्रियापदों का प्रयोग कर सकते हैं, कृदंत युक्त पदों का भी प्रयोग कर सकते हैं। जो संज्ञा या सर्वनाम के पद आते हैं इनके पर्याय पदों का भी हम प्रयोग करते हुए अनुवाद कार्य हम कर सकते हैं।
आइए आगे बढ़ते हैं। अगला अभ्यास है सुमेलनम कुरुत। सुमेल कीजिए या जोड़ी बनाइए। सही जोड़ी बनाइए, आप पढ़ा है ना आप लोगों ने, बिल्कुल, तो वैसा ही यहाँ करना है। तो जब हम देखते हैं सही जोड़ी बनाते हैं या सुमेल करते हैं तो अलग-अलग खंड में अलग-अलग शब्द होते हैं। तो एक खंड में जो सब अ खंड में या प्रथम खंड क खंड या अ खंड जो होता है, इसमें जो शब्द दिए होते हैं इनका परिवर्तन नहीं करना होता है। दूसरा खंड में जो शब्द, दूसरे खंड में जो शब्द होते हैं उन शब्दों को प्रथम खंड के साथ में सुमेल करना होता है। तो प्रथम खंड के जो शब्द हैं उन शब्दों को यथावत रहने दीजिए और द्वितीय खंड में जो शब्द दिए हैं इनका स्थान परिवर्तन आप करके प्रथम खंड के शब्दों के साथ में इसकी जोड़ी बना सकते हैं। तो यहाँ खंड अ में जो शब्द दिए हुए हैं वे हैं माता, मनः, चिंता, तुष्टि, मित्राणि। इसी तरह से खंड ब में जो शब्द दिए हुए हैं वे है बहुतरितृणात्, शीघ्रतरम वातात्, गुरुतरा भूमेः, लोभात् त्यजति, सुखानामुत्तमा। तो ये शब्द खंड ब में दिए हुए हैं। तो इसको हल करने का तरीका क्या है? परीक्षा में जब इस तरह का प्रश्न आए तो आप खंड अ या खंड क में जो शब्द दिए हुए हैं उनको आप यथावत लिखिए और उसके बाद एक खंड आप बना दीजिए सही उत्तर, अर्थात सही क्या है उसको आप वहां पर लिखते जाइए। जैसे यहाँ खंड अ में जो शब्द दिया है माता और ब खंड में जो शब्द दिए हुए हैं उनमें से कौन सा शब्द माता के साथ सुमेल कर रहा है, अर्थात सही जोड़ी बन रहा है, उसका चयन कीजिए और सही उत्तर का जो खंड आप बनाए हैं उसमें लिखते जाइए। जैसे माता के साथ में किसका जोड़ी बनेगा, यहाँ शब्दों को देख लीजिए, ब खंड के शब्दों को देखिए, बहुतरी तृणात, शीघ्रतरम वातात, गुरुतरा भूमे, लोभात त्यजति, सुखानाम उत्तमा। कौन सा शब्द जो है वो माता के साथ सुमेल हो रहा है? हम देखते हैं तो माता गुरुतरा भूमे, हम श्लोक में पढ़े थे ना, तो माता को भूमि से भारी बताया गया है, तो इसलिए माता के साथ में जोड़ी बना देंगे किसको, तो आप सही उत्तर का जो खंड बनाए हैं उसमें लिख दीजिए गुरुतरा भूमि। आगे बढ़ते हैं, मनः। अब एक चीज ध्यान रखिएगा, जब इस तरह के प्रश्न दिए जाते हैं कोई आवश्यक नहीं कि जो खंड अ और खंड ब में जो शब्द दिए हुए हैं वे सभी मेल न खाते हों, ऐसा नहीं हो सकता। कभी-कभी भ्रमित करने के लिए ऐसा भी प्रश्न दिया जा सकता है कि खंड अ और ब में जो शब्द दिए हुए हैं हो सकता है पूरे के पूरे मेल खाते हों और फिर भी आपको सुमेल कीजिए, ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है। या कुछ शब्द जो हैं मेल खा रहे हों और कुछ शब्द मेल नहीं खा रहे हों, ऐसा भी प्रश्न दिया जा सकता है।
या खंड अ और खंड ब के जो शब्दों का क्रम है वो पूरी तरह से आगे पीछे हो, अर्थात कोई भी मेल न खा रहा हो, ऐसा भी हो सकता है। तो यहाँ हम देखते हैं मनः, इसकी जोड़ी हम किसके साथ बनाएं? अब हमारे पास जो विकल्प हैं वो चार विकल्प है, एक विकल्प का हम चयन कर लिए हैं। तो देखते हैं बहुतरी तृणात के साथ संबंध बनेगा क्या? नहीं। शीघ्रतरम वातात, हाँ मन की तो यह विशेषता है कि यह वायु से भी बड़ी तेज गति से जाता है, मतलब ये कि इसके साथ में जिसकी जोड़ी बनाई गई है वो कैसा है? सही है। तो उसको आप क्या करना है, छोड़ना नहीं है, उसको आप जहाँ पर सही उत्तर का खंड बनाए हैं वहाँ इसको लिख दीजिए। तो मनः शीघ्रतरम वातात हो गया। आगे बढ़ते हैं, चिंता। अब इसके साथ में तीन विकल्प हमारे पास हैं, बहुतरी तृणात, लोभात त्यजति और सुखा नाम उत्तमा। तो इसके साथ में किसकी जोड़ी बनेगी? देखिए जिसकी जोड़ी पहले बनती है उन जोड़ी को पहले आपको बना, बना लेना चाहिए। जैसे चिंता, चिंता क्या है? इसको घासों से बढ़कर अर्थात तृण से बढ़कर बताया गया है, अर्थात घासों से अधिक चिंता होती है यह कहा गया है। तो बहुतरी तृणात, इसके साथ में इसका मेल बन रहा है, तो सही जोड़ी का खंड जहां बनाए हैं वहां आप लिख दीजिए चिंता के आगे क्या, बहुतरी तृणात हो गया। अगला प्रश्न, तुष्टि। तुष्टि के साथ में अब जोड़ी बनाना है, दो चीजें हैं, लोभात त्यजति और सुखा नाम उत्तमा। तो हम मित्रों की विशेषता पढ़े थे, उसमें क्या था कि लोभात त्यजा-, त्यजति मित्राणि, अर्थात लोभ के कारण से मित्रों को त्याग दिया जाता है। तो मित्राणि के साथ में क्या हो जाएगा, लोभात त्यजति इसका खंड बन रहा है, और सुखा नाम उत्तमा की जोड़ी किसके साथ बनेगी? तो उसके लिए फिर विकल्प है तुष्टि। तो तुष्टि है सुखा नाम उत्तमा, अर्थात सभी सुखों में उत्तम संतोष को कहा गया है। तो तुष्टि है सुखा नाम उत्तमा, तो सुखा नाम उत्तमा को तुष्टि के आगे सही उत्तर वाले खंड में लिख दीजिए, तो इसकी जोड़ी बन गई। अब मित्राणी, मित्राणी के साथ जोड़ी बनाने के लिए केवल एक ही पद है और वो वास्तव में सुमेल हो रहा है कि नहीं हो रहा है यह भी हमको देखना है। तो देखते हैं मित्राणी लोभात, हाँ मेल हो रहा है। तो अब लोभात त्यजति को सही उत्तर के खंड में मित्राणी के आगे रख दीजिए। तो इस तरह से हम जो विभिन्न पद दिए हैं खंड अ और खंड ब में, इसका हम सुमेल इस तरह से कर सकते हैं। केवल लकीर मात्र नहीं खींचना है या केवल उसका क्रमांक बस नहीं डालना है, अपितु तो यहाँ हम उसको सही उत्तर का एक खंड बनाएंगे और उन खंडों में जो जो उत्तर आता है उनको वहाँ लिखते चले जाएंगे। तो इस तरह से हम कोई भी प्रश्न हो सुमेल से संबंधित, इसको हल करने में समर्थ होंगे। आइए अगला अभ्यास देखते हैं।
अगला अभ्यास है, अधोलिखितानां श्लोकानां माध्यमेन निर्देशानुसारमुत्तराणि लिखत। अर्थात नीचे लिखे हुए श्लोक के माध्यम से निर्देश के अनुसार उत्तर लिखिए। अर्थात यहाँ पर श्लोक दिया हुआ है और श्लोक के साथ कुछ निर्देश दिए हुए हैं प्रश्नों में, और जैसा निर्देश दिया गया प्रश्नों में वैसा हमें उत्तर लिखना है। श्लोक है, अज्ञानेनावृत्तो लोकस्तमसा न प्रकाशते, लोभात् त्यजति मित्राणि संगात् स्वर्गं न गच्छति। तपः स्वधर्मवर्तित्वं मनसो दमनं दमः। क्षमा द्वन्द्वसहिष्णुत्वं ह्रीर्कार्यनिवर्तनम्। प्यारे बच्चों, ये श्लोक दिया हुआ है और इस श्लोक के आधार पर विभिन्न प्रश्न दिए हुए हैं, तो क्रमशः उन प्रश्नों को हल करते जाएंगे। तो प्रश्नाः मतलब प्रश्न है यहाँ अ, प्रश्नों के अलग-अलग खंड बनाकर दिए हैं, अर्थात जितने प्रश्न दिए गए हैं इस श्लोक के आधार पर वे प्रश्न एक जैसे नहीं हैं। अलग-अलग खंड का तात्पर्य है कि अलग-अलग तरह के प्रश्न। तो खंड अ, यहाँ दो प्रश्न हैं। पहला प्रश्न लिखता है केनावृत्तो लोकः, और दूसरा प्रश्न है परा क्षमा का प्रोक्ता। ये दो प्रश्न हैं, अलग-अलग प्रश्न हैं और इनका उत्तर भी हमें अलग-अलग लिखना है। तो पहला प्रश्न केनावृत्तो लोकः। अब यह जो श्लोक आ, हमारे सामने है और इस श्लोक के आधार पर ये प्रश्न दिए हुए हैं, अर्थात इसके उत्तर हमें श्लोक से खोजकर लिखना है। तो केनावृत्तो लोकः, तो आपको यह देखना है कि आवृत्त कहाँ दिख रहा है और लोकः कहाँ दिख रहा है, क्योंकि केन मतलब होता है किससे, आवृत्तः मतलब आच्छादित है या ढका हुआ है या व्याप्त है, लोकः मतलब होता है संसार। तो यह संसार किससे व्याप्त है, यह प्रश्न पूछा गया है हिंदी में, इसका तात्पर्य है। लेकिन उत्तर कैसे देना है हमको, संस्कृत में उत्तर देना है और जैसा निर्देश दिया गया है उसके अनुसार से। तो क्या होगा, अज्ञाने नावृत्तो लोकः, पहले पद दिख रहा है तो आप चाहें तो इस पंक्ति को पूरा लिख दीजिए, अज्ञाने नावृत्तो, अज्ञानेन आवृत्तो लोकः, ऐसा भी कर सकते हैं, या अज्ञानी अज्ञाने नावृत्तो लोकः, पूर्ण विराम कर दीजिए, हो गया उत्तर आपका। तो बस ऐसा ही करना है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है परा क्षमा का प्रोक्ता।
तो हम पाठ में पढ़े हैं और उसके आधार पर यह प्रश्न पूछा गया है। तो परा क्षमा किसको कहा गया है? अर्थात क्षमा, देखिए द्वितीय श्लोक जो है उसमें इसका उत्तर दिख रहा है हमें। तो क्षमा द्वंद्व सहिष्णुत्वम ह्रीर कार्य निवर्तनम, तो यहाँ पर क्षमा शब्द का प्रयोग हुआ है। अर्थात क्षमा की क्या विशेषता है, यह देखिए श्लोक कहते हैं तो श्लोक में चार चरण है, तो उसमें से प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण और चतुर्थ चरण। कौन से चरण में क्षमा शब्द दिख रहा है? तृतीय चरण में। तो तृतीय चरण का जो उत्तर हम लेंगे तो इस प्रश्न का उत्तर हम दे सकते हैं। तो परा क्षमा का का के स्थान पर देखिए प्रश्नवाचक जो शब्द है इसके स्थान पर जो उत्तरवाचक शब्द है उसको स्थापित करना है, उत्तर हो जाएगा। तो परा क्षमा द्वंद्व सहिष्णुत्वम प्रोक्ता, अर्थात परा क्षमा किसको कहा गया है? जो द्वंद्व सहिष्णु है, सहिष्णुता है, उसको कहा गया है। सुख दुख लाभ हानि हर्ष विषाद आदि में जो समभाव हो उसको क्या कहा गया? उसको ही परा क्षमा कहा गया है। यह हो गया इस तरह से। आगे बढ़ते हैं। खंड ब, रेखांकित पदानाम मूल शब्द विभक्ति वचनानि च लिखत। अब श्लोक में जो शब्द आए हुए हैं उनमें आप देखिए कहीं कहीं पर रेखांकित किया गया है। जहां जहां जो रेखांकित किया गया है उनके मूल शब्द क्या है ये पहचानना है, उनकी विभक्तियां क्या है ये पहचानना है, वचन क्या है ये पहचान कर हमें लिखना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं अज्ञानेन। तो ये शब्द को आप पहले लिख लीजिए, अज्ञानेन। मूल शब्द क्या है? अज्ञान मूल शब्द है। विभक्ति कौन सी लगी है? तृतीय विभक्ति लगी है। वचन कौन सा है? एक वचन। और चाहे तो इसका शब्दार्थ भी पूछा जा सकता है। शब्दार्थ क्या होगा? इसका तात्पर्य होता है अज्ञान से। तो अज्ञानेन, अज्ञान मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन, ये आप बता दीजिए, हो गया। बस इतना ही करना है, है ना सरल। हम्म। आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं लोकस तमसा। यहाँ पर तमसा जो है इसमें रेखांकित किया गया है। तो तमसा, तमसा का मूल शब्द क्या है? मूल शब्द है तमस। और विभक्ति कौन सी है? विभक्ति है तृतीय विभक्ति, एक वचन, और इसका तात्पर्य होता है अंधकार से। लोभात त्यजति, यहाँ पर देखते हैं लोभात में रेखांकित किया गया है, अर्थात लोभात में, लोभात का मूल शब्द क्या है, उसकी विभक्ति क्या है, वचन क्या है, ये हमको बताना है। तो लोभात का मूल शब्द है लोभ, विभक्ति है पंचमी, वचन है एक वचन, और इसका अर्थ होता है लोभ से।
मनसो। हाँ यहाँ हम दूसरा श्लोक में देखते हैं, तपः स्वधर्मवर्तित्वम मनसो मनसो में रेखांकित किया गया है। तो मनसो इस शब्द का मूल शब्द क्या है? इसका मूल शब्द है मनस। और मनसो जो दिया गया है वास्तव में मनसो नहीं है, क्या है वो? मनसो दमनम, यहाँ पर संधि पद है, तो संधि को अलग करेंगे तो उसका रूप बनता है क्या? मनसः बनेगा। लेकिन रेखांकित किसमें किया गया है? मनसो में किया गया। तो मनसो ही आपको लिखना है यहाँ, और उसका मूल शब्द बताना है, तो मूल शब्द होगा उसका मनस। विभक्ति है पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति, दोनों में इसका प्रयोग होता है मनसः का। तो दोनों विभक्ति आप बताएं, पंचमी और षष्ठी विभक्ति। और वचन एक वचन। यहाँ आप पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति दोनों में इसका रूप देखेंगे तो पंचमी विभक्ति में मनस शब्द का रूप बनता है मनसः मनोभ्याम मनोभ्यः। षष्ठी विभक्ति में इसका रूप बनता है मनसः मनयोः मनसाम। तो यहाँ जो मनसः प्रयोग हुआ है ये वस्तुतः है पंचमी विभक्ति का, लेकिन केवल मनसः शब्द दिया जाए और इसके विभक्ति, वचन और मूल शब्द पूछा जाए तब आप वहाँ पर पंचमी और षष्ठी विभक्ति दोनों बता सकते हैं। लेकिन चूंकि श्लोक के आधार पर पूछा गया है इसलिए यहाँ आप केवल पंचमी विभक्ति बताएंगे। तो इस तरह से आप ये जो श्लोक के आधार पर विभिन्न शब्द रूपों को दिया गया, जिनके रूप पहचानना था, विभक्ति और वचन पहचानना था, इसी तरह से क्रिया रूपों को भी पहचानने के लिए हमें कहा जा सकता है। केवल इस श्लोक का नहीं, पाठ में हम जितने श्लोकों का अध्ययन किए हैं उन सभी श्लोकों से भी इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्रकाशते इति शब्दस्य व्युत्पत्तिम उपसर्ग मूल धातु धातु रूपंच लिखत। अर्थात प्रकाशते यह जो शब्द दिया गया है इसकी व्युत्पत्ति हमको बताना है कि इसमें कौन सा उपसर्ग लगा है, कौन सा मूल धातु है और इसका धातु रूप क्या है, इस सब की पहचान करके हमें लिखना है। तो प्रकाशते यह जो क्रिया रूप है, धातु रूप है, इसमें प्र उपसर्ग है, कास धातु है और यह आत्मनेपद का प्रत्यय है, आत्मनेपद का धातु है। और यहाँ प्रकाशते जो रूप प्रयुक्त हुआ है वह लट लकार का है, एक वचन में यह प्रयुक्त हुआ है। आप जानते हैं आत्मनेपद के विषय में, आत्मनेपद लट लकार में प्रत्यय जो लगते हैं वे हैं ते एते अंते। तो यहाँ हम प्रकाशते में देख रहे हैं तो ते अर्थात लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन के प्रत्यय का प्रयोग यहाँ हुआ है। तो इसी तरह से आप चाहें तो प्रकाशते जो शब्द दिया है इसके तीनों रूप आप लिख सकते हैं, प्रकाशते, प्रकाशेते, प्रकाशन्ते। लट लकार प्रथम प्रथम पुरुष एक वचन का पूरा रूप इस तरह से आप लट लकार प्रकाशते, आत्मनेपद, लट लकार, प्रथम पुरुष, तीनों वचनों में इसका रूप आप लिख सकते हैं। प्रकाशते एक वचन, प्रकाशेते द्विवचन और प्रकाशन्ते बहुवचन। तो इस तरह से आप केवल इस शब्द के नहीं, इसी तरह से जितने भी रूप दिए जाएंगे, क्रिया रूप दिए जाएंगे, उन क्रिया रूपों को भी आपको पहचान करने के लिए कहा जा सकता है। तो आप भली भांति अध्ययन किए हैं तो निश्चित रूप से इन सभी प्रश्नों का उत्तर भी आप सरलता और सहजता पूर्वक देने में समर्थ होंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। अब द खंड, इसमें लिखता है हिंदी भाषया अनुवादम कुरुत, अर्थात यहाँ जो अब पूरे श्लोक का अर्थ आपको नहीं पूछा जा रहा है। क्या कहा जा रहा है? श्लोक से कुछ अंश, कुछ वाक्य दिए जा रहे हैं और उन वाक्यों के हिंदी में अनुवाद कीजिए, अर्थात हिंदी में उसका अर्थ क्या है ये हमको लिखना है। पहला वाक्य लिखता है संगात स्वर्गम न गच्छति, ये वाक्य है, इसको हमको हिंदी में बताना है। इसका अर्थ, अर्थ क्या होगा? संगात मतलब संगति से, स्वर्गम मतलब स्वर्ग को, न मतलब होता है नहीं, गच्छति मतलब होता है जाता है, अर्थात संगति से स्वर्ग नहीं जाता है। बस इतना लिखना है आपको, हो गया, बस और कुछ नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वाक्य है ह्रीर कार्य निवर्तनम, इसका क्या करना है? हिंदी भाषा अनुवादम कुरुत, अर्थात यह जो शब्द लिखा गया है इसका आपको हिंदी अनुवाद बताना है। तो इसका अर्थ होता है, ह्री का मतलब होता है लज्जा, अकार्य मतलब होता है न करने योग्य कार्य को, और निवर्तनम मतलब त्याग देना। तो न करने योग्य कार्य, ह्री कार्य, ह्रीर कार्य निवर्तनम, इसका तात्पर्य क्या हुआ? ह्रीर कार्य निवर्तनम, इसका तात्पर्य हुआ न करने योग्य को, न करने योग्य कार्य को त्याग देना ही लज्जा है। बस ऐसा कर दीजिए तो हो गया। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने इस पाठ का अध्ययन किया, यक्ष-युधिष्ठिर संवाद, और पाठ के जो विभिन्न श्लोक आए थे इनका हमने अध्ययन किया, शब्दार्थ और साथ ही साथ विभिन्न अभ्यास के प्रश्नों का भी हमने अभ्यास किया, अर्थात पाठ को हम भली भांति समझ पाए हैं। अभी जैसा हमने अभ्यास किया इसी तरह से पाठ के आधार पर विभिन्न प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं, क्योंकि आप भली भांति तैयारी कर चुके हैं इस पाठ के माध्यम से, तो इसलिए पाठ से संबंधित जितने भी प्रश्न विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाएंगे उन प्रश्नों के उत्तर भी आप भली भांति लिख पाएंगे, दे पाएंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। और फिर हम अगली कक्षा मिलेंगे, तब तक के लिए सर्वेभ्यो नमो नमः।